असलाम अलेकुम अच्छे बहुत असान और सिंपल सा टॉपीक है बेसिकली स्टो मैं जिसके बेस करता है इसको नाम है गार्ड सेल्स और जो गार्ड सेल्स है अगर देखा जाए यह फंक्शन करते हैं इनका वर्ग देखा जाए ऐस मल्टी सेंसरी इसके दोह पर काम करता है यह मल्टी सेंसरी हैड्रॉलिक वाल्फ की तरह मत् selfish के आपको गार्ड Plus नजर आते हैं जिसके अंदर मेरे बच्चे स्ट्रो मैटा नजर आएगा यह गार्ड सेल्स का जो और को और ये किसकी सेंस रखता है अगर देखा जाए ये सेंस रखता है रिस्पॉंस देता है इंट्रा सेलुलर कार्बन डाइकसाइड की अगर कार्बन डाइकसाइड की कंसेंट्रेशन चेंज होती है तो मेरे बचे ये उसका रिस्पॉंस देगा और क्या करेगा स्ट्रोमेटर को response देता है मेरे बचे उसका नाम धार जार और इन्ही चीजों की वज़ा से opening और closing control हो रही होती है कि इसकी बीटा गार सल की मसाल के तो अपर for example यह मेरे बचे दो गार सल्स हैं और यह दो जो गार सल्स हैं इन गार सल के अंदर जो आपको छोटा सा पोर नजर आ रहा है उस पोर का नाम के बटा स्टोमेटा है यह बटा स्टोमेटा है हमें इसको नाम देते हैं दियर कॉल स्टोमेटा और यह स्टोमेटा जो कि छोटा सा सुराख है और यह किसके दर्मयान सुराख बनना है इन दो गार्ड सेल के द opening और closing देखनी है यहां पर स्टो मेटा लिखना है यहां पर देखे लेजिए गा अगर देखा जाए इसके opening और closing को control करना है तो बैटा सबसे पहले जो थियोरी है उसका नम है sugar and starch hypothesis sugar and starch hypothesis जो सबसे पहले हमें बताएगा कैसे open होता है कैसे लॉज होता है वो एक hypothesis है सोरी थियोरी नहीं है और इस hypothesis का नाम के बैटा है sugar starch hypothesis है बेसिकली जो concept है इस hypothesis को paste करने वाला बड़ा उस scientist का नाम है H1 mall मत इसको जिसने propose किया वो एक जर्मन का botnist है जर्मन का रहने वाला plant के उपर study करने वाला एक scientist है और उसका नाम है H1 mall तो इस scientist ने इस hypothesis को पेश किया और बताया कि कैसे open होता है कैसे close होता है कौन सी चीज मेरे बच्चे स्ट्रोमेटा इसने मेरे बच्चे कहा कि जो अगर देखा जो guard cells है guard cells guard cells की पेचान है जो guard cells होते हैं ये मेरे बच्चे photosynthesis cells है मतलब कि photosynthesis करने वाले इनके पास koloroplast होता है और ये photosynthesis cells है किसके photosynthesis cells है मेरे बच्चे epidermis के और किसकी epidermis के मेरे बच्चे उसका नाम है leaf तो पत्तों की epidermis और उनके अंदर आपको नज़राथा ग假 cells और guard cells कौन से cells है मेरे बच्चे ऐसे cells जो photo senses perform होते है और उनमें एक time बोली जिसका नाम गाड़ जिस्ने keyAF करना ओपन और क्लोज करना और चैसों को आपको पता के wraps CO मेरे और पता है कि टाइम दो तरह के एक वकत है sword बेच है और फ्क है रत का वक्त नाइट टाइम मतलब हमने इसको कुंसेप्ट को डवाइड कर दे दो पार्ट में पहला पार्ट को रहोगा बिटा ड्यूरिंग डे टाइम और एक जो मेरे बच्चे मैं इसको डवाइड कर दिया और वो है बिटा रात का वक्त ड्यूरिंग नाइट ये आपने खुद भी बता देना बिटा आपको पूरा कुंसेप्ट खुद भाखुद पता चल जागा और आप खुद भाखुद इसको लिक भी सकेंगे जैसे कि मैं सुबा के वक्त एक चीज अवेलेबल होती है और उसका नाम है लाइट मतला कि सुबा के वक्त क्या अवेलेबल है बटा अवेलेबल होती है अवेलेबल ओफ लाइट सुबा के वकत लाइट मजूद होती है पहला पॉइंट जब लाइट है तो बड़ा फोटो सैंसिस आपक फोटो सेनली का प्रोसीस चलता हो नजर आएगा तो बड़ा एक ही काम होगा और बड़ा वो क्या है प्रोड्यूस ओफ शुगर सुभा के वकत बनना स्टार्ट हो जाएगी तो शुगर सुभा के वकत बनती जाएगी अब जब शुगर बढ़ेगी तो आपको पता है कि क्या हो जाएगी मेरे बच्चे एंक्रीज हो जाएगी जब सल्यूट कंसेटेशन ज्यादा हो जाएगी तो वाटर क्या हो जाएगा कम हो जाएगा तो क्या हम लिखूंगा डिक्रीज हो जाएगा वाटर पोटेंशल और डिक्रीज ओफ वाटर पोटेंशल तो वाटर पोट ये गार्ड सेल हैं और सुबह के वर्क इस गार्ड सेल के अन्दर फोंट सेंजी Pacific परफ़र्म हो रही ए और फोंटो सेंजी होने की वर्ड़ से इसके अंदर काफी ज्यादा ये शूगर बन चुटी है जब शुगर बन चुकी है सल्यूट का लेवल जादा हो जाएगा और वोटर पोटेंशल क्या हो जाएगा कम हो जाएगा तो मेरे बच्चे जहां पर salute का level जएदा होता है मेरे बच्चे पानी उसी की तरफ move करता है तो पानी बाहिर से अंदर की तरफ move करेगा water बाहिर से अंदर की तरफ आएगा जब water बाहिर से अंदर की तरफ आएगा तो मेरे बच्चे definitely ये जो guard cells है ये फूल जाएंगे तर्जिट हो जाएंगे ये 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 तर्जिट हो जाते हैं और ये तर्जिट उस वक्त होते हैं जब सल्यूट की कंसेंटेशन ज्यादा होती है और water potential क्या होता है बड़ा कम होता उस वक़ यह क्या रोदे बड़ा target क्यों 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 वोटर अंदर के तरफ मूव कर रहा है और यह आपको फूला हुआ जब नजर आते हैं तो आपको इसके अंदर यह सुराख नजर आएगा जिसका नाम के बड़ा स्ट्रो मैट है तो हम कहेंगे यह open स्ट्रो मैट है और यह कब होता है यह बड़ा सुबा के वकट होता है और सुबा के वकट क्यों होता है वो मैंने अभी बताया क्यों यहां पर देखा जाए तो मेरे बचे जो guard cells है guard cells बड़ा ये क्या हो जाएंगे guard cells become target ये फूल जाएंगे और उसी दुराँ target होने के वरा से becomes target due to entry of क्योंकि इसके अंदर जाना स्टार्ट कर दिया किसने due to entry of water तो पानी के मेरे बचे अंदर आने के वरा से मेरे बचे ये target हाले में आजाएगा और जब target हालत में आएगा तो water जब अंदर आया तो ये आपको सुराख open हुआ नजर आएगा जिसका नाम के बड़ा guard cell तो सुबा के वकद स्टो मेटा open होते है उसकी वज़ा मैंने आपको बताई के सुबा के वकद light होती है फोटो सेंसरी परफॉर्म हो रही होती है सल्यूड कंसलेशन ज्यादा हो जाता है water potential कम हो जाता है और guard cell तरजीर हो जाती है क्योंकि entry हो रही हो थी किसकी वटा water की अब आते हैं बटा रात के वकद क्या process हो रहा है अच्छे बटा रात के वकद देखा जाए तो आपको सबसे पहला पॉंट तो याद होगा कि रात के वकद एक चिस नहीं मुझूद और वो क्या बटा light मतलब कि no available है क्या बटा light no available light light नहीं होती दूसरा point बटा light नहीं है तो बटा photo senses का जो process है वो भी आपको नजर नहीं आता मतल़् कि यहाँ पर देखाचर जगा ज़ए जो photo senses है no photo senses takes place photo senses का जो process है ये भी आपको नजर नहीं आता इसक जब फोटो senses नहीं हो रहाता जो salute concentration है salute concentration तो वो क्या हो जाएगी बटा decrease हो जाएगी क्या हो जाएगी बेटा डिकरीज हो जाएगी और जो इंकरीज हो जाएगा उसका नाम के बेटा वाटर परटेशन अब यहां पर पॉइंट को समझने वाला बात है वाटर परटेशन जाएगा और मेरे बचे यह जो सलीूड लेवल है वो मेरे बचे क्या हो जाएगा कम झाएगा क्योंकर रात के वकर ना मेरे बचे जो सुबाटेम शुगर बनी ते वो इसमाल हो जाएगी आपने बनाई थी फोटो सेंटेसिस के जरिए से अब मेरे बचे यह कहां इसमाल हो रही है यूज इन रैस्पारशन जो respiration plant करता है cellular respiration वहां पर ये शूगर small हो रही है या मेरे बचे इस शूगर को convert कर दिया जाएगा change कर दिया जाएगा converted into insolable insolable किसके अंदर बैटा? starch के अंदर तो या तो इसको starch में convert करके store कर लिया जाएगा या इसको respiration में use कर लिया जाएगा potential मेरे बचे यहां पर ज्यादा हो गया है और ज्यादा होने के वरत से क्या होगा मेरे बचे अगर देखा जाए तो यही जो guard cells है guard cells जो के सुबा टाइम ऐसे टरजिट हालत में थे अब रात को मेरे बचे क्या होगा? salute concentration कम होगी यह water potential ज्यादा हो गया अब मेरे बचे पानी जोंट से वो बाही के तरफ मूव करेगा पानी अंदर से बाही के तरफ जाएगा जब पानी बाही के तरफ जाएगा यही जो guard cell है अब यह सुकड जाएगा और जब यह सुकड़ेगा तो आपको पता है कि यह जो strong matter वो बड़ा क्या हो जाएगा close strong matter हो जाएगा यह बड़ा strong matter बंद होगे रात के वकद और रात के वकद अगर देखा जाए तो आपको close strong matter नजर आता है close strong matter और मैंने अभी इसकी reason बताई आपको और वो reason क्या है वो reason यह थी कि बड़ा जो guard cells है रात के वकद अगर देखा जाए guard cells become क्या हो जाएगे मेरे बच्चे flaccid हो जाएगे और यह flaccid क्यों होंगे मेरे बच्चे उसकी मैंने reason बताई है due to loss of water तो पानी का निकल जाने की वज़ा से यह flaccid हो जाते है रात के वकद और यह flaccid उस वकद होंगे जब पानी बाइन निकलेगा मेरे पानी बाइन निकालने के लिए मैंने बताए वह जो sugar है वह इसमाल होगी respiration के अंदर यह मेरे बच्चे उसको convert कि और दिया जाएगा किसके बड़ा starch के अंदर जिसके वरसे salute concentration कम हो जाएगी water potential जादा हो जाएगा और इस condition में मेरे बच्चे stromata close हो जाएगा और यह दो टाइम थे एक डियूरिं डे टाइम और एक तर दियूरिं नाइट टाइम यह था पहला concept जिसका नाम है starch and sugar and starch hypothesis अगला बेटा जो concept है बड़ा उसका नाम है potassium iron यह influx potassium iron influx potassium iron बड़ा इसान सा topic है बहुत ही simple सा topic है और आपको पता है एक आपका hypothesis के लिए रो गया है अब मेरे बच्चे अगला चुके है अच्छा बड़ा influx potassium iron यह कब होते हैं यह बड़ा दो वकत है स्टो मेटा को खोलने क्या दो तरीके कार है एक तरीका कार तो आपको मैं पहले बता देता हूं वह है influx अंदर के तरफ जाना influx potassium iron और जो दूसरा है वह आउट flux कंट्रोल बता रहा हूं बैटा कैसे स्टो मेटा को हमने ओपनिंग और ओपनिंग और क्लोजिंग को कंट्रोल करना है दो मैठेड है एक मैंने बच्चे मैंने क्या हूं सब बताया है influx potassium iron और दोसरा बताया है outflex potassium iron अब मैरे बच्चे होता क्या है आपने salute की concentration ज्यादा करनी है अब देखेगा दरा यह बड़ा guard cells हैं यह guard cells energy लगाकर अपने अंदर potassium iron को लेके जाते हैं क्या कहा रहा हूं energy लगाकर यह देखेगा दरा यह अपने अंदर potassium iron को actively लेके जा रह और मैं फिर बता रहा हूं यह कैसे लेके जा रहे हैं किसको यूज करके energy को मतलब कि यह ATP को इसमाल करके अपने अंदर potassium iron को लेके जा रहे हैं जैसे potassium iron ज्यादा होगा salute की concentration ज्यादा हो जागी water potassium कम हो जागा बड़ा आपको पता पानी अंदर आना शुरू हो जागा होगा जागा salute की concentration ज्यादा होने के वरया से salute मां किसको कह रहा हूँ here potassium iron को potassium iron के ज्यादा होने के वरया से salute concentration ज्यादा होगी और मेरे। होगा वोटर ंंदर के तरफ आएगा और जैसे वोटर ऐसे और कर ऊपनोजह गा-ट होगए मैनने यहां पर 12 काम कि से चीज मेरे बचे potassium ions किसके अंदर मेरे बचे into guard cells किसके अंदर transport किया बेड़ास को guard cells के अंदर actively energy लगा के ट्रांस्पोर्ट कर दिया ठीक हो गया जब बड़ा अंदर ट्रांस्पोर्ट कर दिया तो आपको पता है एक चीज ज़्यादा हो चुकिए potassium ion और मैं क्या लिखूंगा salute concentration यहां पर guard cell के अंदर वो मेरे बचे क्या हो चुके है increase हो चुके है बढ़ चुके है और यह बढ़ गया और साथ ही साथ यहां पर water potential जोन सा है water potential मेरे बचे अगर देखा जाए वो बड़ा क्या हो चुके है यहां पर decrease हो चुके है और आपको पदा जैसे ही जहां पर salute concentration ज्यादा होती है पानी उसकी तरह move करना शुरू कर देता है मतलब कि salute का मतलब नम की आप कहसे हैं कि salute मतलब salt वगरा कहलें या कोई भी चीज़ कहलें salute जैसे sugar कहलें salt कहलें आइन सक्काल है आप समुंदर का पानी पीए तो आपको ज्यादा प्यास लगती है क्योंकि वहां पर salute की concentration ज्यादा है तो जहां पर salute की concentration ज्यादा होती है पानी उसी की तरह move करता है तो मेरे बचे क्या होगा जब पानी अंदर की तरह move करेगा तो definitely जो guard cells है guard cells मेरे बचे क्या हो जाएंगे become turgids ये turgid हो जाएंगे और turgid होने की reason है और वो reason क्या है due to entry of water तो पानी अंदर की तरफ आना शुरू करेगा salute की concentration ज्यादा होने की उरस से तो मेरे बचे वो क्या हो जाएगा turgid हो जाएगा अब दूसरी तरह out flux क्या है जैसे कि आपको पता है ये guard cells है इस वकर turgid हालत में फूला हुआ क्योंकि इसके अंदर potassium ion काफी ज्यादा मजूद है वो ही potassium ion बाहिर के तरफ मूव करेंगे और आपको पता है बाहिर potassium ion तो काफी ज्यादा होगा तो मेरे बचे याँ पे energy लगाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी ये क्या करेंगा बेटा डफ्यूज होगा डफ्यूज के जिरे से बाहिर remove कर जाएगा जरूरत नहीं करेंगा तो आपको definitely पता है कम हो जाएगी और water की concentration ज्यादा हो जाएगी और उस दुरान यहां पर जो आपको स्टो मेंटा नजर आ रहा है यह बड़ा close स्टो मेंटा हो जाएगा तो यह दूसरा method था तो यहां पर मेरे बचे मैंने क्या किया यहां पर एक है method करवाया और वक्तिया diffusion करवाया diffusion of किसको मेरे बचे potassium ions को और कहां पर outside किस से करवाया आउट साइट बड़ा आपको पता है guard cell से करवाया है तो guard cell से मैंने potassium ions को बाहर की तरफ remove करवा दिया जब यह बाहर की तरफ चला गया तो आपको definitely पता है कि जो हां पर absolute concentration यहां पर अब क्या हो चुका है बेटा decrease हो चुक तो मेरे बचे यहां पर जो water potential है वो मिरे बचे क्या हो जाएगा पानी के concentration ज्यादा हो जाएगी in increase हो चुका है अब बचा है यहां पर इन्क्रीज हो गया तो बिटा यहां पर guard cells है वो मेरे बचे क्या हो चुकि है guard cells यहां पर FACID हो जाएगे सुकर जाएगे और यह FACID इस वज़ा से होते हैं क्योंकि इसके अंदर से पानी बाई के तरफ मूव कर रहा है due to loss of water तो ये मेरे बचे हमारे पास दूसरा method था जिसका नाम था influx potassium ions outflex potassium ions जो कि अगला हमारे पास concept था कैसे opening और closing इसके control होती है और हाँ आपको सबसे बड़ा role होता है वह बैटर control of potassium ions को क्ils के गए country क्रफा सबस्क्राइब खास गर्व करते हैं इसको जो चीज आईक मेरे बच्चे होता है जिसका नाम है carbon dioxide और A का नाम है blue light A का नाम क्या होता है carbon dioxide जैसे फ़र एक्जैबल मैं carbon dioxide के बारे पहले बता हूँ कि कैसे control करता है potassium ions की movement को आपको पता है जो low level of carbon dioxide अगर plant में है low level of carbon dioxide ये मेरे बच्चे favor देती है कि open हो जाए बेटा ओपन हो जाए प्लांट में बड़ी कमी है ओपन हो जा तेरी जिरिये से में अंदर आना है favors to opening of favors to open of stromata तो stromata की opening को जो मेरे बच्चे favor करता है वो मेरे बच्चे कौन करता है बेटा stromata की opening को carbon dioxide का low level है क्यों वजा क्या है ताकि मेरे बच्चे आपको पता है प्लांट के अंदर increase हो सके क्या चीज़ कार्बन डाइक्साइट और ज्यादा से ज्यादा photosynthesis हो सके मतर इंक्रीस लेवल आफ कार्बन डाइक्साइट ये favors करती है favors to more photosynthesis तो ज्यादा photosynthesis के लिए carbon dioxide ज्यादा चाहिए और carbon dioxide ज्यादा उस वक्त होगी जब stromata open होगा तो इसी वरा से जितनी carbon dioxide कम होगी उतना ही ज्यादा potassium ions की जो movement है वो मेरे बिचे अंदर के तरफ होगी ताके stromata open हो सके अब आज़ दे ब्लू लाइट बेड़ा जो ब्लू लाइट है इसका भी indirect जो relation है बेड़ा वो किसके साथ है photosynthesis के साथ ब्लू लाइट का सबसे बड़ा काम जोन सा होता है guard cells के अंदर यह बड़ा acidify कर देता है acidify करते हैं मतलब कि acidify the environment of guard cell जो environment है गारसल का मेरे बचे वो guard cell का environment acidity ज्यादा हो जाती है अगर ज्यादा blue light को वो absorb करता है ताके वो ज्याद ज्यादा photosynthesis कर सके और मेरे बचे जितनी blue light acidify करेगी उसके environment को तो मेरे बचे उतना ही ज्यादा more influx होगा potassium ions का तो यह allowing करती है अजाजा देती है acidity environment more influx ज्यादा से ज्यादा आए of potassium ions और आपको पता potassium ions जितना ज्यादा अंदर के तरफ आएगा salute concentration ज्यादा होगी और मेरे बचे जितनी salute concentration ज्यादा होगी water potassium कम होगा और मेरे बचे स्टो मेटा open हो जाएगा क्योंके जो guard cells है वो बड़ा क्या हो जाँगे target तो यह बड़ा concept था opening and closing और स्टो मेटा और यह बहुत important topic है examination के तोब पर और हाँ इसके अंदर as it is ही आपने paper में लिखना होता है जैसे मैं पहले बताता रहता हूँ और आपके number इंशाला नहीं खटेंगे